यहाँ पे देखो आज कपली भात बना हुआ है, हरा साग जिसे बोलते हैं, साथ में यहाँ पे मट्ठा है, हरी हरी मिर्च भी, नहीं नहीं हरी मिर्च देखो ऐसे निकाला और जहाँ पे खाली जगह है वहाँ पे ऐसे रखा। आज जो निडाई गुडाई का काम होता है वो लगभग गांव की औरतें ही करती हैं। चाची ने एक सोल्टी भी ला रखी है। वहाँ पे देखिए भाई यहाँ पर जो राजमा की फलियाँ हैं वो।
ओ बच्चा का मार के बांधे बा।
हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत प्रणाम आपका एक और नई वीडियो में देवभूमि Uttarakhand के इन खूबसूरत पहाड़ों से, मेरे गांव से। और अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मेरे गांव का नाम हुआ रांसी, जो कि Uttarakhand राज्य के रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में बसा हुआ एक खूबसूरत सा गांव है। आजकल देखिए जी रेगुलर पहाड़ों में ना बारिश हो रही है और जिस वजह से देखिए जी जो हरियाली है वो भी पहाड़ों में बढ़ गई है। कुछ दिन पहले यहाँ नीचे नीचे साइड ना पूरा जो यहाँ पर ये अनाज था ये सूख गया था, ऊपर ऊपर साइड तो ठीक था लेकिन नीचे साइड सूख गया था। अब बारिश हो रही है तो उस वजह से देखिए भाई जो ये अनाज है ये भी मस्त से खिलखिला उठा है। और ठीक मदमहेश्वर घाटी की तरफ देखिए भाई पूरे बादल लगे हुए हैं। अब दिन में एक टाइम तो भाई बारिश हो ही रही है, या तो सुबह के टाइम हो रही है या तो शाम के टाइम पे। देखिए भाई पहाड़ों में जैसे ही बारिश लगती है वैसे ही जो अनाज है ना वो भी बड़ा बड़ा होता है, तो फिर क्या होता है उसके साथ खरपतवार भी निकल आती है, तो इसलिए गुडाई भी होती है। बाकी गांव वाले सब लगे हुए हैं भाई गुडाई के काम पर आजकल। से देखो भाई इतने कड़ाके की धूप पड़ रही है ना कि क्या बताएं भाई। नौ बज के चालीस मिनट हो गए हैं। बाकी देखो आसमान में पूरे बादल फिर से लगना शुरू हो गए हैं। मौसम को देख करके लग रहा है कि बारिश होने वाली है। अब गुडाई के बाद देखिए जी सामने पे ताई जी देखो जो स्वल्टी है उसमें घास लेकर के आई हैं। गुडाई के साथ दो दो काम होते हैं भाई, साथ में घास निकालना हो गया और हाथ पे देखो वहाँ पे दरांती हो गई, जो कुदाल हैं वो रखे हुए हैं। ऊपर पे देखो वहाँ पे दादी हो गया और चाची जी भी लगी हैं, तो उन्होंने भी वहाँ पे देखो स्वेल्टी रखी हुई है घास के लिए। और वही चीज़ यहाँ पर भी है, यानी पे देखो यहाँ पर भी चाची जी लगी हुई हैं और साथ में यहाँ स्वेल्टी पे घास निकाला जा रहा है। मतलब कि एक साथ दो दो काम हो रहे हैं भाई। और अभी देखो हमारे घर पे यहाँ पर आई है, नाम क्या है आपका?
हाय आयुषी।
आयुषी, आयुषा, हम आयुषा बोलते हैं।
हाँ ये देखो,
हमारे घर पे आई है आयुषा। क्या है ये?
ये ना माला के दाने,
अच्छा, क्यों निकाले तो नहीं माला के दाने?
ये टूट गई थी माला।
किसकी माला है?
ये मेरी थी,
तेरी की तेरी मम्मी की?
मुझे मिली थी वो।
अच्छा, ये सामने साइड देखो भाई बहुत सारे लोग लगे हुए हैं आजकल गुड़ाई के काम पे।
ये कभी बैठा।
खेत में देखो कुछ दिन पहले फिर से गुड़ाई करी थी, जहाँ पर कि चाची ने ना छोटी छोटी मियाण बनाई थी। तो यहाँ पे देखो बहुत सारी जो दालें हैं वो लगना शुरू हो गई हैं और साथ ही साथ यहाँ पे सोटके भी रखे हुए हैं जो ये दाल है उस पर लगाने के लिए। ये देखिए जी आजकल जो गुडाई का काम है वो लगा हुआ है, तो जितनी भी यहाँ पर से खरपतवार है ना वो सारी निकाल दी है। अब देखो यहाँ पे अच्छे ढंग से जो गुडाई है वो हो गई है। और साथ ही साथ मैं बोल रहा था कि गुडाई के साथ साथ दूसरा काम करते हैं भाई घास निकालने का। तो नीचे नीचे साइड देखो यहाँ पर जो घास है वो भी निकाल दिया है। नीचे साइड देखो कुछ दिन पहले भाई कुछ ऐसी हालत हो गई थी खेती की, नीचे नीचे साइड देखो पूरी जो खेती है वो सूख गई थी। बाकी दो चार दिन से बारिश हुई है तो उस वजह से जो खेती है वो भी निखर के आई है। और देखो अभी चलते चलते मैं यहाँ अपने पंचायती भवन में भी आ गया हूँ। बाकी यहाँ से सामने चलते हैं।
ये देखो, और यहाँ से कुछ है अपना जो मोहल्ला है वो ऐसा दिखाई देता है। और यहाँ से ठीक नीचे नदी की आवाज़ भी आ रही होगी, तो कलकल करती हुई जो मधुगंगा है वो भी यहाँ से दिखाई देती है। यहीं बगल में देखिए भाई दो तीन अखरोट के पेड़ हैं, एक यहाँ पर है, एक देखिए जी एक यहाँ पर है और एक ठीक नीचे यहाँ पर है। तो इन पर भी देखो बहुत सारे अखरोट रखे हुए हैं भाई, यहाँ देखो आप लोग। साथ ही साथ देखो भाई केदारनाथ यात्रा से ना लोगों के खच्चर भी घर को आ गए हैं। तो ठीक ऊपर रोड में देखिए भाई लोग अपने खच्चर को चराने के लिए लाए हैं। अब देखिए भाई पहाड़ों में जैसे मानसून स्टार्ट होता है वैसे ही जो यात्रा पर घोड़े खच्चर रहते हैं वो भी अपने घर को आ जाते हैं। तो वहाँ पे बैठते बैठते मुझे लगभग एक डेढ़ घंटा हो गया है। बाकी मस्त यहाँ पे बैठा हुआ था और यहाँ पे ना ठंडी ठंडी हवा चल रही थी और घर से कॉल भी आ गया है, खाना खाने का भी टाइम हो गया है। तो अब निकलते हैं भाई घर की तरफ। अब जब भी धूप की चमक लग रही है तो बहुत तेज वाली लग रही है भाई। मौसम भी देखो आप लोग कुछ ऐसा हो रखा है, ये देखो पूरे बादल लगे हुए हैं। उससे क्या हो रहा है कि तभी धूप लग रही है और तभी छाँव लग रही है। फाइनली खाना बनके भी रेडी हो गया है। यहाँ पे देखो आज कपली भात बना हुआ है, हरा साग जिसे बोलते हैं, साथ में यहाँ पे मट्ठा है। और घर में देखो भाई यहाँ पर हरी हरी मिर्च भी, नई नई हरी मिर्च, ये देखो सब लोग लगे हुए हैं यहाँ पे खाने पे। चलो अब स्वादिष्ट से लंच का मजा लेते हैं और फिर मिलते हैं आपसे। चलिए जी फाइनली दोपहर का खाना भी कंप्लीट हो गया है। बाकी फिर से देखो बादल लग गए हैं और अभी देखो सूरज भी ना बादलों के पीछे छुप गया है भाई इस टाइम पे। टाइम भी साढ़े चार हो गया है। बाकी धूप की चमक भी देखो अभी तक हमारे यहाँ मोहल्ले में है। और शाम के टाइम पे भी देखो भाई सब लोग लगे हुए हैं वापस गुडाई के काम पे। ठीक ऊपर मद्महेश्वर घाटी से देखिए भाई बहुत ही खतरनाक बारिश आ रही है और इस साइड मस्त से धूप लगी हुई है। बाकी भाई पहाड़ों का मौसम का बिल्कुल भी पता नहीं चलता है, अभी धूप लगी हुई है, साथ ही साथ ऊपर देखो पूरे बादल लगे हुए हैं। तो शाम का कोई भरोसा नहीं है, बारिश भी हो सकती है। और सामने रोड पे देखिए बहुत सारी गाड़ियां लगी हुई हैं जो कि ऊपर मद्महेश्वर यात्रा के लिए गए होंगे, तो वो लोग अपनी गाड़ियां यहाँ पर लगाते हैं। यहाँ ठीक नीचे वाले खेत में देखो भाई चाची जी भी लगी हुई हैं गुडाई के काम पे। तो ये देखो जितनी भी खरपतवार निकल आती है उसे अलग पे रखा जाता है, जैसे कि यहाँ नीचे भी देखो आप, ये यहाँ पर। तो बाकी अब इस पूरे खेत में यहाँ से लेकर के और वहाँ तक पूरी गुडाई करनी है। तो चलिए जी अभी शाम के साढ़े पाँच हो गए हैं। बाकी यहाँ पर अभी दीपा भाई आए हैं और इनका भी एक ज़रूरी काम निपटाया आज, बड़ी मुश्किल से।
बहुत ज़रूरी था वो। अब देखते अगर काम करेगा तो मतलब सक्सेसफुल हो गया, नहीं करेगा तो फिर गए पैसे।
हाँ नहीं नहीं होगा होगा।
<laughs>
बाकी भैया ने मेरे को अपनी गाड़ी की चाबी दी है जो कि यहाँ पर मैं लगाई है। बाकी हमारा कल का कुछ प्लान भी बन रहा है, अब देखते हैं एग्जीक्यूट हो पाता है कि नहीं हो पाता है।
हम्म, वो तेरे पे ही बात है। <laughs>
<laughs> चल ठीक है, मिलते हैं, बाय बाय।
उन्होंने अपने घर पे इंटरनेट राउटर लगाया है जिससे कि स्पीड थोड़ा जल्दी आएगी अपलोड करने की, नहीं तो उनको वीडियो अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत होती है। जैसे हमारे यहाँ घर पे है तो यहाँ से नेटवर्क दिखाई देते हैं, मतलब जो टावर हैं वो दिखाई देते हैं, तो यहाँ पर स्पीड काफ़ी सही आती है। और जो दीपा भाई लोगों का मोहल्ला है वो यहाँ से काफ़ी नीचे हो गया, तो वहाँ काफ़ी दिक्कत होती है भाई नेटवर्क के मामले में। यहाँ नीचे देखो भाई चाची ने भी ये पूरा जो खेत है वो लगभग आधा निपटा दिया है, मतलब आधा जो गुड़ाई है वो कंप्लीट कर दी है और यहाँ से भी आधा और बचा हुआ है। कैसा लग रहा है चाची?
अच्छा।
अच्छा लग रहा है कि बेकार लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। चाय बनाऊँ तेरे लिए मैं? चल भाई गांव की महिलाओं का सबका यही काम रहता है, सब लोग लगे रहते हैं गुड़ाई के काम पे। ठीक नीचे मेरी मम्मी हो गया और छोटी बहन हो गया, ताई जी, चाची, सब लोग लगे हुए हैं। सामने पे दादी लगी हुई है। तो आजकल सब लोगों का यही काम है, गुड़ाई का काम और साथ ही साथ घास निकालने का काम, जो नीचे नीचे साइड जो जो घास होती है ना। चाची बोल रही है साथ ही साथ जहाँ पर ना बहुत सारा अनाज रहता है तो उसको अलग जगह पे लगाना है, मतलब जहाँ पर कि खाली होगा तो उसको बोलते हैं हमारी लैंग्वेज में सारी लगाना की। ये देखिए भाई ये होती है खरपतवार, जो जो घास उगाती है ना उसको ऐसे निकालते हैं। बाकी ये देखो यहाँ पर जो अनाज है वो कुदाल से कुछ ऐसे निकालना पड़ता है। ये देखो ऐसे निकाला और जहाँ पर खाली जगह है वहाँ पर ऐसे रखा, तो इस तरीके से होता है भाई। इस तरीके से पूरी गुडाई करनी है। ये देखो यहाँ इधर साइड ना पूरी कंप्लीट कर दिया चाची ने। ये देखो आप, ये देखो अच्छे ढंग से यहाँ पे गुडाई हो गई है, जिससे कि जो अनाज है ना वो भी काफ़ी अच्छा हो रखा है यहाँ पे। देखिए भाई जो गुडाई का काम है वो लगभग हफ्ते भर और चलेगा, क्योंकि ये यहाँ पर है, ये है भाई धान, और इसकी गुडाई अभी पहले इसकी गुडाई होगी, इसके बाद गुडाई होगी भाई मंडवे की। मंडवे हो गया, झंगरा रहता है उसका हो गया, तो वो सब चीज़ का होता है, उससे भी खरपतवार निकाली जाती है। तो ये काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। देखिए भाई लोगों के बहुत सारे कमेंट आते हैं कि जो ये खेत के काम हैं वो जो गांव के पुरुष होते हैं वो करते हैं कि नहीं करते हैं। देखिए जी पुरुष का काम होता है पहाड़ों में जो हल लगाना हो गया, साथ ही साथ जैसे पगार टूट जाते हैं ना तो वो लगाना हो गया, वो काम होते हैं। बाकी गुडाई का काम हो गया और जो बुआई का काम होता है, ये सब चीज़ मतलब जो जो बीज लगाए जाते हैं वो सब औरतें ही करती हैं। और इसमें भी ऐसा होता है कि यहाँ पर ना इतने बड़े खेत नहीं रहते हैं। यहाँ देखो आप लोग सीढ़ीदार खेत हैं, छोटे छोटे खेत होते हैं। यहाँ का जितना भी अनाज होता है वो अपने लिए होता है, मतलब कि बेचते कोई नहीं है। लगभग सारा अनाज गाय के देने के काम हो गया या अपने खाने के काम ही आता है। ये देखो भाई जो निडाई गुडाई का काम होता है वो लगभग गांव की औरतें ही करती हैं। यहाँ पर चाची जी लगी हुई हैं, साथ ही साथ यहाँ पर देखो चाची ने एक सल्टी भी ला रखी है और ये बनती है भाई रिंगाल से, कुछ इस तरीके से बनाई जाती है। और जो ये सल्टी बनाने का काम है ये मेरे पापा को भी बहुत अच्छे ढंग से आता है। सल्टी हो गया, मोलखने हो गया, वो काफ़ी अच्छा बनाते हैं। तो कभी मौका मिलेगा तो आपको भी जरूर बताऊंगा कि कैसे हमारे पहाड़ों में ये सल्टी बनते हैं। चलो भाई यहाँ पे चाची जी लगी हुई हैं, बाकी मैं भी चलता हूँ, मेरा थोड़ा मार्केट में भी काम है। और कुछ दिन पहले देखो भाई नीचे नीचे साइड ना जो ये धान था वो देखो पूरा सूख गया था, ये देखो आप। बाकी दो चार दिन से बारिश हो रही है तो उस वजह से जो अनाज है वो भी काफ़ी अच्छा हो रहा है, मतलब उसमें भी ऐसा है कि मुँह यार आ रहा है। और ठीक यहाँ पर मैं देखिए भाई बुआ जी हो गई और बाबा जी भी लगी हुई हैं आजकल।
गुडाई के काम पे, सबका यही काम है आजकल। के टाइम पे देखो भाई मौसम आप कितना प्यारा हो रखा है। रास्ते के बगल में देखो भाई यहाँ पर भी ढेर सारा यहाँ पर मंडवा हो गया और जो झंगोरा है वो लगाया हुआ है। और यहाँ पर भी जो गुडाई का काम है वो कंप्लीट हो गया है। जगह पे देखिए भाई यहाँ पर जो राजमा की फलियाँ हैं वो भी देखो कितनी बड़ी बड़ी हो रखी हैं। ये देखो भाई, जैसे पहाड़ों में मानसून लगता है वैसे ही पहाड़ों में ना सब्जियों की कोई दिक्कत नहीं होती है भाई। तो चलिए जी अभी देखो भाई गांव में भी आ गया हूँ। बाकी ठीक सामने देखो अपना गांव बहुत प्यारा दिखाई देता है। अभी देखो जो धूप भी है ना वो ठीक सामने वाली पहाड़ी पर चली गई है। और गांव में आया तो कैलाश भी मिल गया है। बाकी अब यहाँ से आगे चलते हैं भाई घूमने के लिए। तो चलिए जी अभी अपने गांव के ना लास्ट दुकान पे आ गया हूँ। यहाँ पर से जो मद्महेश्वर की पैदल यात्रा है वो भी स्टार्ट होती है। पहले देखिए भाई मौसम कैसा था और अभी देखो कैसा हो गया, पूरा साफ हो गया है। जो बादल हैं वो भी हट गए हैं, थोड़ा बहुत हैं, लेकिन जो बर्फीले पहाड़ है ना वो भी यहाँ से अच्छे से दिखाई दे रहे हैं। और ठीक ऊपर आपको जो ये वाली चोटी दिखाई दे रही है ये है चौखम्बा पीक। और सूरज की आखिरी किरण देखो भाई चौखम्बा की जो साइड वाली पीक है उस पर बहुत ही प्यारी लग रही है। देखिए भाई पहाड़ों के कुछ ऐसे मौसम रहते हैं। सुबह के टाइम पे ठीक जो ऊपर बर्फीले पहाड़ है वहाँ पर भयंकर वाली बारिश हो रही थी और शाम आते आते देखो मौसम एकदम क्लियर हो गया है। दिन पहले इस जगह पर तक रोड कटी थी, बाकी आज देखो आप लोग सामने चली गई है भाई। देखिए भाई जहाँ पर से मद्महेश्वर के लिए पैदल यात्रा शुरू होती है वहाँ पर से लगभग एक किलोमीटर आगे रोड आ गई है भाई। देखिए भाई लास्ट एंड पॉइंट यहाँ पर है।
हाँ तभी क्या?
भाई साहब। ओ बच्चा का मार के बांधे अब।
जीत गया भारत।
यस।
अभी देखिए भाई टाइम भी लगभग ग्यारह बज के पैंतीस मिनट हो गए हैं और फाइनली भारत भी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो भी जीत गया है भाई। तो मज़ा आ गई है देख करके, हमने पूरा मैच देखा, इतना खतरनाक मैच हुआ कि क्या बताए भाई, मज़ा आ गया। बाकी आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ। फाइनली बहुत टाइम बाद आईसीसी ट्रॉफी आई है इंडिया के पास, तो बहुत खुशी हो रही है। तो बहुत बहुत बधाइयाँ आप सभी लोगों को।